इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे SYRMA SGS TECHNOLOGY के बारे में, जिसने कि क्वार्टर फोर के नंबर्स को पब्लिश कर दिया है। कंपनी की तरफ से एक dividend की अनाउंसमेंट है जो कि डेढ़ रुपये प्रति शेयर का हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए देखते हैं इस बार कंपनी के नंबर्स कैसे रहे। तो सारे फिगर मिलियंस में इन करोड़ में बात करेंगे हम लोग और डिस्कस करेंगे consolidated financial results. Quarter four की अर्निंग से थ्री की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर फोर का डेटा। रेवेन्यू की बात करें तो ईयरली सिक्स सेवेंटी नाइन से इलेवन थर्टी फोर पे आ गया, क्वार्टरली सेवन हंड्रेड सिक्स से इलेवन थर्टी फोर पे। मार्केट के एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का जो अनुमान था वो नाइन सेवेंटी थ्री करोड़ के अप्रॉक्स था, जो कि वहाँ से काफ़ी अप देखने को मिल रहा है हमें। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह कंपनी की रेवेन्यू हमें इस बार बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं टोटल इनकम। आप रेवेन्यू में नेट गेन ऑन करेंसी और अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि ईयरली सेवन हंड्रेड थ्री से इलेवन फोर्टी नाइन पे आ गई, क्वार्टरली सेवन एटीन से इलेवन फोर्टी नाइन पे। तो दोनों ही जगह आपको इनकम बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। देन डिस्कस करते हैं टोटल एक्सपेंसेस, जो कि होते हैं खर्चे। तो सिक्स थर्टी फाइव से वन थाउजेंड एटी एट पे आ गए ईयरली और सिक्स नाइन्टी वन से वन थाउजेंड एटी एट पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। जिस तरीके से इनकम बढ़ी तो कंपनी के खर्चे भी क्वार्टर प्लस ईयरली बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को नेट प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ। तो लास्ट ईयर की अगर हम लोग बात करें तो कंपनी के टोटल प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे नंबर थोड़ा ब्लर देखने को मिल रहा है, शायद ये फोर्टी टू करोड़ के अप्रॉक्स हमें देखने को मिल रहे हैं। तो लास्ट ईयर क्वार्टर फोर में फोर्टी टू करोड़ के प्रॉफिट थे और इस बार की अगर बात करेंगे इस बार प्रॉफिट आपको फोर्टी फाइव करोड़ के अप्रॉक्स देखने को मिल रहे हैं। तो साल दर साल थोड़ी बहुत ग्रोथ हुई है। क्वार्टर वाइज बात करें तो ट्वेंटी करोड़ से प्रॉफिट बढ़ के फोर्टी फाइव पे आ गए। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का जो अनुमान था वो एग्जैक्ट फोर्टी फाइव करोड़ के अप्रॉक्स था, जो कि हमें सेम देखने को मिल रहा है। तो इस बार के नंबर्स काफ़ी अच्छे हमें देखने को मिल रहे हैं और मार्केट एस्टिमेट के हिसाब से भी बिल्कुल नंबर्स पब्लिश हुए हैं। ईपीएस की बात करें तो इस बार का ईपीएस one point nine seven, quarter three का पॉइंट एट एट और लास्ट ईयर क्वार्टर फोर का टू पॉइंट फोर थ्री। अगर पूरे फाइनेंशियल ईयर की हम लोग बात करें तो लास्ट ईयर की अर्निंग्स ट्वेंटी थ्री की लास्ट में ट्वेंटी फोर का डेटा है। टोटल इनकम टू थाउजेंड नाइन्टी टू करोड़ से थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड ट्वेल्व पे आ गई। तो साल दर साल इनकम बिल्कुल हमें बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस की बात करें तो नाइनटीन हंड्रेड से थ्री थाउजेंड करोड़ पे आ गए। इनकम बढ़ी तो कंपनी के खर्चे भी बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो कि वन ट्वेंटी थ्री करोड़ से वन ट्वेंटी फोर पे आ गया। तो कुछ खास ग्रोथ नहीं हुई है साल दर साल, बहुत ही नॉमिनल से प्रॉफिट बढ़े हैं। सेम रिफ्लेक्शन आपको ईपीएस में देखने को मिलेगा। इस बार का ईपीएस फाइनेंशियल ईयर का सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स और लास्ट ईयर का सेवन पॉइंट फाइव नाइन। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे SYRMA SGS के नंबर। तो आपके पास इस कंपनी के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।